जय हिंद दोस्तों, मैं प्रशांत वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel hotspot learning पे। DIGITAL ELECTRONICS में हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो था कन्वर्जिंग ऑफ number system, जिसमें हम लोग binary से डेसिमल, binary से octal तथा binary से hexadecimal देख चुके थे। नेक्स्ट हमारा उसी में आता है कन्वर्जन में ही desimal to binary conversion. आज हम जितने बाकी कन्वर्जन है उसको देखेंगे और समझेंगे। जो भाई लोग DIGITAL ELECTRONICS के प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं वो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे और वहाँ पे आपको DIGITAL ELECTRONICS का एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, उसमें आपको DIGITAL ELECTRONICS के वीडियो मिल जाएंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, जो डेसिमल होता है, डेसिमल का जो रेडिक्स होता है वो होता है टेन, और जो binary होता है उसका रेडिक्स होता है टू, यानी कि टेन को हमें टू में कन्वर्ट करना है। तो कैसे कन्वर्ट करना है, कभी भी किसी से कन्वर्ट करना हो तो अगर यहाँ पे जो रेडिक्स दिया गया, माना ये हमारा कोई डिजिट है, इसका रेडिक्स हमारा टेन दिया है, is equal to किस में करना है, हमें रेडिक्स टू में करना है। तो जिसमें कन्वर्ट करना होगा, जिसमें कन्वर्ट करना है उसको इस डिजिट से, जो इसमें डिजिट दी गई है उससे भाग करना रहेगा। तो वही यहाँ पे करना है। तो डिवाइड बाई टू, यानी कि हम दो से भाग करेंगे तो इसमें जो रिमाइंडर आएगा उसको रिवर्स ऑर्डर में लिख देंगे। यानी कि जब भाग करेंगे तो ऐसा तो है नहीं कि सारी संख्या पूर्णतः कट ही जाएंगी, तो जो उसमें शेषफल बचता है उसी को DIGITAL ELECTRONICS में कहते हैं रिमाइंडर। जो शेषफल बचता है उसी को कहते हैं रिमाइंडर। तो जो रिमाइंडर बचेगा उसको हम फिर से लिखेंगे, मतलब रिकवरी ऑर्डर में लिख देंगे, वही हमारा आगे आंसर चल के बनता है। देखते हैं कैसे। पहला एग्जांपल हम लेते हैं सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन जो हमारा है, अब इसमें ये नहीं पता चल पा रहा है binary में है, सॉरी binary में तो हो ही नहीं सकता क्योंकि binary में वन जीरो आते हैं, ये डेसिमल में है कि हमारा है hexadecimal में। तो इसके लिए यहाँ पे अगर जो सही एग्जाम्पल है वो होगा सिक्सटी नाइन, उसका जो बेस होगा वो होगा ten, is equal to convert binary में उसका बेस होगा टू। अब यहाँ पे क्या आएगा उससे आपको कन्वर्ट करके लिखना रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिक्सटी नाइन हमारा ये है, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन को हम दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा हमारा, यहाँ पे आ जाएगा हमारा थर्टी फोर, थर्टी फोर और रिमाइंडर कितना बच जाएगा हमारा, रिमाइंडर जो बचेगा उसको हम यहीं लिख लेंगे एक। रिमाइंडर बचेगा हमारा क्या, क्योंकि सिक्सटी थर्टी फोर टू जा कितना सिक्सटी एट होता है, तो सिक्सटी एट प्लस वन यानी हमारा सिक्सटी नाइन हो जाएगा। चौंतीस दूना अड़सठ होता है, अड़सठ में एक जोड़ेंगे तो हमारा कितना है सिक्सटी मतलब उनहत्तर हो जाएगा। तो देखो ये क्या किया था, इसको इससे गुणा किया जाएगा, इसको इससे गुणा किया प्लस इसको इससे जोड़ा जाएगा, प्लस इसको जोड़ा जाएगा, उसके बाद जितना बचेगा वो यहाँ पे आना चाहिए। तो ये हमारा होता है नियम, यानी कि जिससे हमें काटना है ये इसको इसको मल्टीप्लाई प्लस जो रिमाइंडर है उसको प्लस करेंगे और उसके बाद हमारा इधर आएगा। अब देखो यहाँ रिमाइंडर हमेशा एक या दो ही, एक या जीरो बचेगा, क्योंकि जो binary है उसमें कितने डिजिट आते हैं, दो, जीरो और वन। तो रिमाइंडर ये याद रखो, रिमाइंडर जो हमारा आएगा वो एक या दो ही आएगा, इसके अलावा रिमाइंडर आ ही नहीं सकता, क्योंकि जो हमारा binary है वो जीरो और वन को ही एक्सेप्ट करता है। और दूसरी बात, दो से डिवाइड करोगे तो उसमें शेष जो आएगा हमेशा एक ही आएगा, एक से ज़्यादा शेष आ ही नहीं सकता अगर दो से डिवाइड किया गया है तो।
अब देखिए यहाँ पे चौदह सौ चौंतीस बचा है, फिर से दो से डिवाइड करेंगे, दो से डिवाइड करने पर क्या आ जाएगा हमारा सत्रह, सत्रह तो यहाँ रिमाइंडर कितना बचेगा हमारा जीरो बचेगा, रिमाइंडर कितना बचेगा जीरो। तो देखो सत्रह दूना चौंतीस हो गया हमारा और प्लस जीरो यानी कि हमारा चौंतीस आ जाएगा, समझे। फिर यहाँ फिर हम दो से डिवाइड करेंगे, इसको डिवाइड हमेशा दो से ही करना है, लासा या मासा की तरह ये मत सोचना कि दो से नहीं कट रहा तो तीन से करें, तीन से नहीं कट रहा चार से करें, ऐसा नहीं है। इसको डिवाइड हमेशा दो ही से करना है, जैसा कि हम यहाँ बताए हैं, जिसमें चेंज करना रहता है उसी के रेडिक्स या उसी के बेस से हम डिवाइड करते हैं। जो इसमें डिजिट जिसको चेंज करना रहता है और जिस फॉर्म में चेंज करना रहता है उसी के बेस से हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। यहाँ सत्रह है, सत्रह को हम दोबारा फिर डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, रिमाइंडर कितना आ जाएगा हमारा वन आ जाएगा, रिमाइंडर कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। फिर दो से इसको डिवाइड करेंगे क्या आ जाएगा फोर, रिमाइंडर हमारा कितना आ जाएगा हमारा, रिमाइंडर हमारा आ जाएगा जीरो। उसके बाद फिर दो से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा टू, उसके बाद रिमाइंडर हमारा कितना आ जाएगा जीरो। उसके बाद टू से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा हमारा टू से वन आ जाएगा, रिमाइंडर कितना आ जाएगा हमारा जीरो। अब देखो यहाँ पे जो लासा या मासा होता था उसमें तो यहाँ पे ख़त्म कर देते, लेकिन यहाँ पे नहीं ख़त्म, यहाँ तब तक नहीं ख़त्म करना है जब तक संख्या रिपीट ना होने लगे या फिर लास्ट में जीरो ना आने लगे, समझे। लास्ट में जब तक जीरो ना आए तब तक नहीं ख़त्म करना। तो टू से फिर यहाँ पे डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड जब करेंगे तो टू को जीरो बार तो ले जा सकते हैं, दो जीरो यम जीरो यानी कि दो टू जीरो का जीरो दो से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा जीरो आएगा ना, तो जीरो आएगा तो जीरो देखो टू इंटू जीरो क्या है जीरो हो जाएगा, प्लस कितना करेंगे हम वन करेंगे, तो प्लस वन करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, समझे। तो देखो जब ये हमारा बाद में जो हमारा राइट वो बचता है क्या रिमाइंडर, वही हमारा आंसर होता है, जैसा कि आपको बता चुके हैं हम। तो ये रिमाइंडर जो बचा है, रिमाइंडर को हम नीचे से ऊपर वाले फॉर्म में लिखते चले जाएंगे, रिमाइंडर को हम नीचे से ऊपर की फॉर्म में लिखेंगे और जो हमारा बचेगा वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो लिखते हैं, ये हमारा क्या है नीचे जी वन है, one zero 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 one zero one, ये हमारा हो जाएगा आंसर, यानी कि इसमें binary में, क्योंकि इसमें जीरो वन ही वन है। तो इसका यहाँ पे देखते हैं सिक्सटी नाइन का जो हमारा डेसिमल है उसको जब हम binary में चेंज करेंगे तो कितना आएगा हमारा, binary में चेंज करने पर one zero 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 one zero one base two. अब यहाँ पे अगर आपको चेक करना हो, चेक करने के लिए भी एक ट्रिक है, वो ट्रिक हम आपको बता रहे हैं कि हाँ आंसर सही है या गलत है। इसकी टेस्टिंग कैसे करना वो देखते हैं। तो इसकी टेस्टिंग के लिए हम आपको पहले बताए थे eight four two one, eight four two one, ये तो चार डिजिट के लिए है, लेकिन इसमें देखो कितने डिजिट, तीन तीन छः एक सात। तो इसमें करना कुछ नहीं, आगे इसे देखो टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर यानी सोलह, टू की पावर फोर, टू की पावर फाइव यानी बत्तीस, फिर चौंसठ, ये आ गया, यानी सात डिजिट हो गए। अब जहाँ पे सात डिजिट हो गए उसी के ऊपर वो जो ऊपर वाले डिजिट है उसको सजा देते हैं, one zero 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 one zero one. अब यहाँ पे देखो जो जो डिजिट हमारी वन है यानी हाई है उसको जोड़ लेते हैं, यानी चौंसठ हमारी हाई है, फिर क्या है चार हमारा हाई है, उसके बाद हमारा वन हाई है, तो चौंसठ चार अड़सठ, अड़सठ हो गया और प्लस वन यानी कि उनहत्तर, उनहत्तर आ रहा हमारा। ये देखो यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे एक ट्रिक याद आ रही होगी कि हमें डिवाइड करने से कोई मतलब नहीं, अगर हमें ये पता है, ये पता है चौंसठ बत्तीस सोलह, देखो अक्सर तुम्हें जो पेपर में पूछा जाता है eight four two one conversion पूछा जाता है, वो भी हम आगे बताएंगे, लेकिन आपको यहाँ पता होना चाहिए एट फोर टू वन आया कहाँ से। ये एक सिर्फ सिर्फ क्या है, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, टू की power five, dot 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 बढ़ाते चले जाओ आगे, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे देखो जो सिक्सटी नाइन है, सिक्सटी नाइन को हम ऐसे सजाएं कि इसमें आ जाए। तो देखो चौंसठ को अगर हम हाई करेंगे, चौंसठ को हाई करेंगे और फोर को हाई करेंगे, वन को हाई करेंगे, तो हमारा इसी प्रकार से आ जाएगा हमारा क्या सिक्सटी नाइन आ जाएगा। अस्सी इसी जगह पे हमारा होता है सेवेंटी, सेवेंटी ले लेते हैं, सेवेंटी बेस टेन, तो उसको हम कैसे करेंगे ये देखते हैं। करना क्या है, इसी में सजा देते हैं। कैसे सजाते हैं, अब सत्तर है, हमको इस इस सिग्नल को यानी इस इस संख्या को हाई करना है जिसका योग हमें सत्तर प्राप्त हो, तो उसके लिए हम चौंसठ को हाई कर देते हैं, बत्तीस को जीरो रखेंगे, सोलह को जीरो रखेंगे, आठ को जीरो रखेंगे, चार को हम हाई कर देते हैं और दो को हम हाई कर देते हैं, वन को जीरो कर देते हैं। ठीक, अब इसका जो binary आएगा, अगर सत्तर का दिया है आपको सत्तर डेसिमल कन्वर्ट टू binary, तो binary में क्या आएगा हमारा one zero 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 one one zero, ये हमारा सत्तर हो जाएगा। सिंपल इसी से हम निकाल सकते हैं, और आप इस मेथड से भी निकाल सकते हैं, सत्तर को इस मेथड से भी निकाल सकते हैं डिवाइड करके। दो से डिवाइड करेंगे पैंतीस आएगा, दो से डिवाइड करेंगे हमारा सोलह दूना बत्तीस, और लास्ट में क्या रिमाइंडर क्या बच जाएगा हमारा वन बच जाएगा, और इधर रिमाइंडर हमारा जीरो बचेगा। तो आप सत्तर का सत्तर मतलब डेसिमल का binary बना लिए। I hope decimal to binary conversion समझ में आएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं desimal to octal. Decimal to octal में क्या करना है, देखो डेसिमल तो बेस आपको पता है रेडिक्स कितना होता है हमारा, टेन होता है। रेडिक्स क्या होता है, टेन होता है, और octal का रेडिक्स कितना होता है, एट होता है। तो यानी कि टेन को हमें एट में कन्वर्ट करना। यहाँ पे ध्यान से समझ लीजिए, ये ज़रूरी नहीं कि desimal to octal दे या फिर कोई ऐसा डिजिट दे जो आपको पता है। आपको यहाँ रेडिक्स भी ध्यान देना पड़ेगा कि रेडिक्स में क्या दिया है। अगर बाई चांस हम एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ ले लें, आपको यहाँ कोई संख्या दिया है, जो भी दिया है, और उसको रेडिक्स दिया है एट, ठीक, रेडिक्स एट, एट दिया है और उसको कन्वर्ट करने को बोल दे रेडिक्स उसका थ्री है, तो ये भी कन्वर्ट हो जाएगा। ये ज़रूरी नहीं octal हो या डेसिमल हो या फिर कोई डिजिट ऐसा मेंशन करे जो आपको पता हो। आपको रेडिक्स पहले ध्यान देना है कि रेडिक्स क्या बोल रहे हैं कि वो किस में कन्वर्ट करना है, तो उसी बेस पे आप आसानी से कर सकते हैं। चलिए इसको देखते हैं। उसमें क्या करना, जो जिसमें कन्वर्ट करना है, जिस रेडिक्स में हमें कन्वर्ट करना है उसी रेडिक्स से भाग दे दीजिए। तो इसी में क्या करना है, इसमें octal में कन्वर्ट करना है यानी कि एट में कन्वर्ट करना है, तो इसी से हम भाग दे देंगे। जो यहाँ पे डिजिट होगी जिसको कन्वर्ट करना होगा उसकी डिजिट को, यानी जिस रेडिक्स को कन्वर्ट करना होगा उस रेडिक्स की डिजिट को और जिस रेडिक्स में कन्वर्ट करना उससे हम भाग दे देंगे, तो हमारे यहाँ पे पता चल जाएगा कि क्या आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं desimal to octal. एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं हम छिहत्तर डेसिमल कन्वर्ट टू octal. तो छिहत्तर डेसिमल को octal में कन्वर्ट करने के लिए हम सीधा डिवाइड करेंगे। क्या डिवाइड करेंगे? छिहत्तर को। छिहत्तर किससे डिवाइड करेंगे? आठ से। तो आठ नवा बहत्तर, आठ नवा बहत्तर, तो इसमें रिमाइंडर कितना बच जाएगा? चार, उसको हम लिख देंगे। आपको बताएं इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे और प्लस ये करेंगे तो हमारा ये आना चाहिए, इतना आप, आपको पता होना चाहिए। अब आप चलो अभी बता रहे हैं बात। उसके बाद आठ से फिर डिवाइड करेंगे तो आठ एक कम आठ, रेडिक्स कितना, रिमाइंडर कितना बचेगा? एक बचेगा। तो अभी भी ये हमारा क्या कहते हैं कि ख़त्म नहीं हुआ कि जब तक जीरो ना आ जाए या फिर वही संख्या रिपीट ना होने लगे तब तक हम भाग देना नहीं ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पे फिर आठ से डिवाइड करेंगे, आठ शून्य शून्य, तो आठ जब आठ को जीरो से मल्टीप्लाई करें तो जीरो आ जाएगा। रेडिक्स हमारा रिमाइंडर कितना बच जाएगा? हमारा वन बच जाएगा, रिमाइंडर हमारा वन बच जाएगा। तो इसमें भी क्या करेंगे, नीचे से ऊपर को हम लिख देंगे। तो इसका हमारा क्या आ जाएगा, छिहत्तर का, छिहत्तर का हमारा क्या आ जाएगा ये वन वन फोर। देखो एक चीज़ आप स्वयं सोचो कि जो हमारा यहाँ octal में कन्वर्ट करना है, octal में हमारी डिजिट कितनी आती है, जीरो से सात तक, जीरो से सात तक आती हैं। तो सात तक कब आएगा, जब जब आप हम आठ से मल्टीप्लाई करेंगे, आठ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ से छोटी संख्या जो होगी वही कुछ ना कुछ आएगा, क्योंकि जब आठ हो जाएगी तब तो वो एक हो ही जाएगी, या आठ से ज़्यादा होगी तब भी कुछ ना कुछ आएगा। तो इसलिए आठ से इसीलिए मल्टीप्लाई किया था कि इसमें जो संख्या आई वो जीरो के सात के बीच में ही आए, समझे, आठ से इसलिए मल्टीप्लाई किया जाता है। तो इसी प्रकार जिसका रेडिक्स जो बताता है, यानी कि जैसे मान लो यहाँ पे दिया है तेरह, बेस में तेरह दिया है और उसको तुम्हें कन्वर्ट करना फोर में, तो इसमें जो दिया है वन टू थ्री जो भी दिया है इसको हम किससे कर डिवाइड कर देंगे, वन टू थ्री को हम डिवाइड करेंगे फोर से। तो जो यहाँ पे दिया है उसको डिवाइड हम करेंगे इसकी संख्या से, इसकी संख्या डिवाइड करेंगे और जो जो मिलेगा उसको हम इसमें लिख देंगे, नीचे से ऊपर को हम लिखते जाएंगे। समझ में आएगा desimal to octal. नेक्स्ट हम देखते हैं desimal to hexadecimal. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है, डेसिमल का जो रेडिक्स होता है वो टेन होता है, ये आपको अच्छे से पता हो चुका है। और hexadecimal का रेडिक्स जो होता है वो सोलह होता है, यानी कि इसमें जो संख्या आएंगी जीरो टू नाइन आएंगी और इसमें जो संख्या है जीरो टू फिफ्टीन आएंगी, तभी तो सोलह संख्या हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ यहाँ तक ये सारी संख्या आएंगी। और यहाँ पर एक से लेके एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ तक सेम संख्या रहेंगी, लेकिन जो दस होगा उसको हम लिखेंगे ए, जो ग्यारह होगा उसको हम लिखेंगे बी, जो बारह होगा उसको हम लिखेंगे सी, जो तेरह होगा उसको हम लिखेंगे डी, और जो चौदह होगा उसको हम लिखेंगे ई, और जो पंद्रह होगा उसको हम लिखेंगे एफ। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न पिछले वीडियो में बता चुके हैं, अगर नहीं पता है तो हम यहाँ बता दे रहे हैं। तो खुद जो डेसिमल होता, डेसिमल जो होता है उसमें एक से नौ तक संख्या आती है। अब ये क्या है, ये ये बेस टेन है। मान लो बेस टेन ना दिया हो, वन टू दिया है, वन टू दिया बारह, तो यहाँ पे वन टू जो दिया है वन टू, ये हमारा hexadecimal भी हो जाएगा, क्योंकि जब अगर बारह, इसको कोई कुछ लोग वन टू पढ़ेंगे, कुछ लोग बारह पढ़ेंगे, तो बारह को सीधे सी लिखा जाता है, क्योंकि ये hexadecimal में भी आता है और डेसिमल में भी आता है, तो इसलिए कन्फ्यूजन ना हो, इसी को बारह को हम क्या लिखते हैं, जहाँ भी hexadecimal में सी लिखा मिला तो उसका मतलब ये हुआ कि वो बारह ही लिखा है, यानी ट्वेल्व ही लिखा। ट्वेल्व को हम क्या लिखते हैं, सी लिखते हैं, फिफ्टीन को हम एफ लिखते हैं। तो कहीं भी तुम्हें hexadecimal में एफ लिखा मिले तो उसका मतलब यानी फिफ्टीन है, और कहीं आपको फिर डी लिखा मिले तो उसका मतलब थर्टीन है। चलिए देखते हैं कैसे हम कन्वर्ट करेंगे। तो सिंपल सा कन्वर्ट क्या करना है यार, जो दिया गया है इसमें जो डिजिट दी गई हैं इसका बेस टेन है, इसे कन्वर्ट करना है किसमें, बेस सोलह में, सोलह से उठा के इसमें डिवाइड कर दो, बस सिंपल कन्वर्ट होगा, और जो बचा उसको नीचे से ऊपर तक लिख दो, और तो कुछ करना नहीं है। तो एक एग्जांपल ले लेते हैं और समझ लेते हैं कैसे करना है। हम एग्जाम्पल जो लिए हैं वो नाइन्टी नाइन है, निन्यानबे बेस टेन कन्वर्ट टू सिक्सटीन। तो इसको निन्यानबे को किससे डिवाइड करें हम, सोलह से। निन्यानबे को हम सोलह से डिवाइड करते हैं तो कितनी बार सोलह छक्का कितना होता है, छियानवे, सोलह छक्का छियानवे। तो इसमें बचेगा कितना हमारा, रिमाइंडर बचेगा हमारा तीन, रिमाइंडर तीन बचेगा। अब इसको यहीं पे नहीं ख़त्म करेंगे जब तक हम जीरो नहीं लेकर आएंगे। तो इसको क्या करें, हम दोबारा से सोलह से भाग करेंगे, कितनी बार जाएगा, जीरो बार जाएगा। तो यहाँ कितना बच जाएगा रिमाइंडर हमारा, सिक्स बच जाएगा, बच जाएगा ना। तो इसको नीचे से ऊपर को हम लिख देंगे, नीचे से ऊपर को लिख देंगे, कितना आएगा हमारा, thirty sixty three, sixty three आएगा। देखो यहाँ पे सिक्सटी थ्री नहीं बोल सकते इसको, क्यों नहीं बोल सकते, क्योंकि सिक्सटी थ्री यार, क्योंकि hexadecimal में आता कहाँ तक है, पंद्रह तक ही तो डिजिट आती हैं, तो सिक्सटी थ्री कैसे बोलेंगे, इसको बोलेंगे हम सिक्स और थ्री। बोलने का तरीका, लिखा तो सिक्सटी थ्री ही है।
नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं 250 कन्वर्ट टू hexadecimal, 250 desimal convert to hexadecimal. तो इसको भी हम किससे डिवाइड करेंगे, सिंपली सोलह से। तो करते हैं 250 डिवाइड बाई सोलह, तो 250 डिवाइड बाई सोलह। अभी कितनी बार जाएगा, ये नियरली जाएगा हमारा पंद्रह बार। कितनी बार जाएगा, पंद्रह बार। तो पंद्रह बार इसको जब भेजेंगे तो, तो कितना बचेगा हमारा, सोलह गुणे पंद्रह हमारा कितना आता है, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस बचा। इसमें रिमाइंडर कितना, टेन, रिमाइंडर हमारा दस बच गया। ठीक, यहाँ तो हम दस लिख दे रहे हैं, चलेगा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दस को हमें लिखना कितना है, दस को हमें लिखना है ए। इसमें रिमाइंडर कितना बचा हमारा, ए। फाइनल आंसर हमें ए ही देना रहेगा। अब यहाँ पे जीरो तो आया नहीं, एक बार फिर से हम सोलह से डिवाइड करेंगे, सोलह सोलह जीरो हम जीरो कितना आएगा हमारा, जीरो। रिमाइंडर कितना बच गया हमारा, पंद्रह बचा। रिमाइंडर हमारा पंद्रह, पंद्रह को हम क्या लिखते हैं, एफ, यानी जो इसका आंसर आएगा वो नीचे से ऊपर को देखें हम क्या आएगा हमारा, एफ एंड ए। रियल में आंसर जो हमारा था वो था हमारा पंद्रह और दस था। अब बताओ इसको पंद्रह दस पढ़ें या फिर one four one zero one five one zero पढ़ें, तो इस कन्फ्यूजन को मिटाने के लिए हम क्या करते हैं, वो एफ और ए लिखते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया हो desimal to hexadecimal. तो ऐसे ही हम करते हैं हेक्स desimal to hexadecimal. किसी का भी कन्वर्जन करना हो उसमें सिंपली क्या करते हैं, जिसमें कन्वर्जन करना, ये ज़रूरी नहीं hexadecimal, ये आपको हम पहले बता चुके हैं, बस आप ध्यान दीजिए रेडिक्स, रेडिक्स से क्या कहते हैं उसी के हिसाब से कन्वर्ट कीजिए, रटना बिल्कुल भी नहीं, समझ के करो ज़्यादा सही रहेगा। समझ के करोगे तो देर तक चलेगा, और रट्टा लगाओगे कि हाँ इसमें हमने सोलह डिवाइड करना है, इसमें हमें आठ से डिवाइड करना है, इसमें हमें दो से डिवाइड करना, तब बस केवल वही याद रहेगा जो आप रट्टा लगा के चलोगे। तो समझ के चलो, अच्छे से समझ में आएगा आपको। इस वीडियो में डेसिमल के सारे कन्वर्जन हम देख लें, desimal to binary, desimal to octal और desimal to hexadecimal. अब नेक्स्ट वीडियो हम octal के कन्वर्जन देखेंगे, उसके पहले आपको एक काम दे दे रहे हैं। संख्या यानी कि जैसे एक होता है, एक का binary हमारा क्या होता है, जीरो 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 वन, ठीक। दो होता है, दो का binary हमारा क्या है, जीरो जीरो वन जीरो। तीन जो होता है, तीन का जो हमारा binary होता है जीरो जीरो वन वन। चार जो होता है हमारा उसका binary होता है जीरो वन जीरो जीरो। ये सब आपको याद करना। पाँच का binary हमारा जो होता है वो होता है जीरो वन जीरो वन। छः का binary जो हमारा होता है वो कितना होता है, जीरो वन वन जीरो। ये आता कहाँ से, इसको हम देख लेते हैं इसमें सिंपली, लेकिन ये आपको याद होना चाहिए कि हाँ ये आता कहाँ से। यहाँ सीधे ऊपर लिखो क्या, eight four two one, eight four two one. अब जितनी संख्या इसमें दी गई है, जो संख्या तुम्हें निकालना binary, इसमें पंद्रह तक निकल सकता। पहली बात पंद्रह तक निकल सकता, पंद्रह तक क्यों निकलता, तो यहाँ पे देख लो, आठ चार बारह, बारह दो चौदह, चौदह एक पंद्रह, तो यहाँ पे इसका कुल योग पंद्रह आता है, तो इससे आगे हम नहीं निकाल सकते।
और पंद्रह तक याद करना बहुत ज़रूरी है, पंद्रह तक याद करना ही पड़ेगा, कि अगर याद नहीं किए तब आप जाके पेपर में फंसोगे, फिक्स है। क्योंकि पेपर में इतना टाइम नहीं रहता, या फिर आपसे कोई पूछेगा या इंटरव्यूअर भी पूछेगा ना, तो आपको इतना टाइम नहीं रहेगा कि हम निकालें या फिर उसको गुणा भाग करें, तब बहुत टाइम लगेगा। तो इसलिए इतना याद रहना चाहिए कि क्या होता है, इसको मन में याद करो। एट फोर टू वन को जितना तुम्हें पूछ रहा, सात का पूछ रहा, सात का पूछ रहा है तुमसे, तो सात का क्या, चार को वन करो, ये तीन वन को वन करो और टू को वन करो, चार दो छः एक सात, तो कितना आएगा जीरो वन वन वन, ठीक, जीरो वन वन। आठ का कितना आएगा, आठ का तो सिंपल वन को हाई करो और आठ को हाई करो, वन करो, जीरो जीरो जीरो। मतलब जिसका पूछे इतन इस तरह से उसे व्यवस्थित करो कि उसका योग एट फोर टू वन का योग वो डिजिट प्राप्त करो जो डिजिट आपको पूछ रहा। जैसे मान लो यहाँ पे पूछ रहा टेन, टेन पूछ रहा है तो क्या क्या करेंगे, एट को हम हाई करेंगे, ठीक, फोर को हाई करने से कोई मतलब नहीं, फोर को जीरो कर देंगे, टू को हाई कर देंगे वन आ जाएगा, उसके बाद जीरो कर देंगे, ये हमारा एट टेन का हमारा binary नंबर मिल जाएगा। ये याद कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में जो हम आपको octal से कन्वर्जन बनाएंगे, octal टू कन्वर्जन जो होता, octal टू कन्वर्जन, और जो हमारा दिया गया हेक्सीडे hexadecimal conversion, जो हमारा hexadecimal conversion, उसमें इसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये नहीं पता तो आपको समझ में ही नहीं आएगा, इसलिए प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, ये ज़रूर याद कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद।